नमस्कार, capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। संसद में विपक्ष एक के बाद एक बेवजह के मुद्दे उठाकर सदन का बहुमूल्य समय बर्बाद करने में जुटा है। सदन को चलने नहीं दिया जा रहा है। कल ही विपक्षी इंडिया गठबंधन की नेताओं की बैठक हुई थी, जिसमें संसद सत्र के लिए रणनीति बनाने पर विचार विमर्श किया गया था। पर आज तस्वीर कुछ और नजर आई। विपक्ष बिना रणनीति के नजर आया। आज संसद के दोनों सदनों में जमकर हंगामा बरपा, नारेबाजी भी की गई। Rahul Gandhi ने स्पीकर से NEET Paper Leak पर चर्चा की मांग की और स्थगन प्रस्ताव भी लाया गया। Rajya Sabha में तो सभापति जगदीप धनखड़ ने जब विपक्ष की नीट पर चर्चा की मांग को मानने से इनकार कर दिया तो मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में पूरा विपक्ष वेल तक आ गया। Rajya Sabha के उपसभापति ने इस घटना को संसदीय आचरण पर धब्बा बताया है। मतलब Lok Sabha और Rajya Sabha दोनों ही जगह जमकर बवाल की खबरें आज सामने आई। सदन की कार्रवाई को सोमवार तक के लिए स्थगित करना पड़ा। पर सवाल यह है कि आखिर विपक्ष करना क्या चाहता है। तो आज इसी सवाल पर चर्चा करेंगे और बताएंगे आपको कि आखिर डिप्टी स्पीकर को लेकर विपक्ष में चल क्या रहा है और बीजेपी में क्या चल रहा है। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है capital TV के editor in chief DrManishKumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
विपक्ष का रवैया यही रहेगा तो कैसे काम होगा?
विपक्ष काम करना चाहता ही नहीं है। वो इस नैरेटिव को लेकर के चल रहा है कि देखो हमने मोदी को झुका दिया, मोदी को काम करने नहीं दे रहे, हम इतने पावरफुल हो गए, हम इतने शक्तिशाली हो गए, हम बिल्कुल अपने हिसाब से। देखिए जिस तरीके से उद्दंडता Rahul Gandhi Lok Sabha स्पीकर के सामने दिखा रहे थे, भाई कल आपने डिस्कस किया कि आज राष्ट्रपति मैडम के भाषण के ऊपर 21 घंटे वो टाइम दिया गया है कि उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। जब सारे फ्लोर लीडर्स की मीटिंग स्पीकर ने बुलाई थी, वहां यह अपेक्षा की गई थी कि जो मीटिंग में डिसाइड हो गया सभ्य तरीके से सारे लोग उसी पे करेंगे। वहां मसला उठा भी था कि नीट के ऊपर हम बातचीत करना चाहते हैं। उनको कहा गया कि भाई मैडम के भाषण में तो ऑलरेडी नीट के ऊपर चर्चा हुई है, तो you are well within your right to speak about it. आपको जितना डिस्कस करना है, समय आपको दिया जा रहा है, उसका आप यूटिलाइज कीजिए। नीट के लिए करना है, अग्निवीर के लिए करना है, एयरपोर्ट के लिए करना है, जिस चीज के लिए करना है आप करें। लेकिन आपने क्या किया?
वहां वादा करके आए कुछ और, और यहां आपने तांडव शुरू कर दिया। मैसेज देना था कि हम संसद नहीं चलने देंगे, संसद नहीं चलने देंगे, संसद को रोककर, कामकाज को रोककर संविधान को कैसे बचाएंगे, ये Rahul Gandhi का फॉर्मूला ये दिमाग से समझ में ही नहीं आ रहा है। तो वो एक मैसेजिंग है और बीच बीच में वो शुरू हो गए कि मेरे माइक को क्यों ऑफ किया, ठीक किया माइक को ऑफ। ये बटन स्पीकर के पास नहीं होता है, it's an standing order.
तो क्या इसकी जानकारी नहीं है Rahul Gandhi के पास?
अरे भाई उसको कोई चीज की जानकारी नहीं, वो जानबूझ के वो तमाशा कर रहा है। It is an standing order कि जैसे ही स्पीकर के मुंह से आवाज निकले कि nothing will go on record, सबका माइक ऑफ और कैमरा स्पीकर के ऊपर। ये Rajya Sabha में भी होगा, ये Lok Sabha में भी होगा। अब 2004 से जो आदमी संसद के अंदर है उसको ये सब कानून नहीं मालूम है, तो उसका मतलब है कि नौटंकी कर रहा है कि हाय हाय मेरे माइक को बंद। भाई माइक लगा के क्या करेंगे जब आपको स्पीकर ने मना किया कि you stick to President's speech. नहीं मैं एक नया मुद्दा लाना चाहता हूं, मैं संदेश देना चाहता हूं। भाई तुम कौन हो संदेश देने वाले? जाके यूट्यूब पे दो संदेश, ट्विटर पे जाकर के दो संदेश।
हालांकि जब स्थगन स्थगित हो गई तो उसके बाद एक वीडियो बनाया है उन्होंने, उन्होंने वीडियो शेयर करके कहा है कि मुझे आज बोलने नहीं दिया गया।
हाँ हाँ एकदम बोलने नहीं दिया गया। अच्छा दूसरी चीज, ये कांग्रेस वाले भी, अच्छा बीजेपी वाले भी एक से एक बढ़कर हैं। जब वो आरोप लगा, जब सब्जेक्ट से वो हटे, माइक ऑफ, फिर उसके बाद जो आर्गुमेंट कर रहे हैं कि मेरे माइक को क्यों ऑफ किया गया, तो वो तो सुनाई दे रही है। माइक ऑफ होता तो कैसे सुनाई देता? और ये देखिए, मैं बार बार कहता हूं, ये नटवर लाल लोगों की संख्या हिंदुस्तान की राजनीति में ज्यादा हो गई है। मैं बार बार कहता हूं, ये केजरीवाल सिंड्रोम है, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोलो। चेहरा जो है एक पोकर फेस, पोकर जो है एक जुआरियों का जो चेहरा होता है कि वो कार्ड कुछ भी आ जाए वो एक्सप्रेशन जो है बिल्कुल डेड रखते हैं। तो वो जो कैमरा देखते ही एक्टिंग शुरू करो और झूठ पे झूठ बोलो। और ये बीजेपी वाले बेवकूफ़ हैं, ये लोग हमारे झूठ को काउंटर करना नहीं जानते हैं, इस वजह से चुनाव जीते हैं। पिछली बार पाँच साल हम लोगों ने हंगामा किया, सीटें बढ़ गई, अगले पाँच साल फिर हंगामा करेंगे, देश की जनता हमें बहुमत देकर के सरकार बनाने का मौका देती।
बिल्कुल, लेकिन सर जिस तरह से आज Rahul Gandhi का एटीट्यूड रहा, उनको विपक्ष का नेता बनाया गया है, जिम्मेदारी बड़ी मिली है, उस जिम्मेदारी को तो वो समझते ना, ऐसे बार बार क्यों सदन में कर रहे हैं?
Rahul Gandhi और जिम्मेदारी, ये दोनों शब्द है ना, एक दूसरे के उल्टा है। ये एक दूसरे को मैच ही नहीं करता है। Rahul Gandhi ने आज तक किसी ज़िम्मेदारी के साथ अपने आप को मैच नहीं करवाया। Rahul Gandhi कभी ज़िम्मेदारी लिए सांसद बने हुए हैं 2004 से, लेकिन ये सांसद बनना उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है, बल्कि उसके सुविधाओं का उपभोग करने के लिए एक पद चाहिए था। लुटियंस दिल्ली में अलग से बंगला चाहिए, सोनिया गांधी के घर पर क्यों रहेंगे? इसलिए सांसद बनना है। सांसद बन के भी आज तक 2004 से लेके अभी 2024 तक कोई भी एक गंभीर मुद्दा ऐसा हो जो संसद के अंदर Rahul Gandhi ने उठाया हो। उसके बाद 10 साल तक इनकी सरकार रही, एक बार भी इन्होंने नहीं कहा कि कोई मंत्री बनना है। ये तो चाहते तो पीएम नहीं तो डिप्टी पीएम बन जाते, गृह मंत्रालय इनके पास हो सकती थी, ये फिनांस मिनिस्ट्री ले सकते थे, इकोनॉमिक्स पढ़ के आए हैं लंदन से, तो कोई बड़ा मंत्रालय ले लेते, नहीं लेंगे। ये ज़िम्मेदारी से भागने का इनका दूसरा तरीका था। उसके बाद संसद की कार्रवाई में कभी ढंग से भाग नहीं लिए, तो अब जब नेता प्रतिपक्ष बना दिया गया है तो इनको जानकारी नहीं है संसद के नियम कानूनों के बारे में। इनके जो सलाहकार हैं वो संसद के बारे में नहीं जानते, ये तो जानते हैं सिर्फ हंगामा करना। ये तो अराजक तत्व हैं जो कि बाहर में बैठे हुए ये अर्बन नक्सल्स जो हमेशा ये सोचते रहते हैं कि देश में जितना अराजकता फैले, जहां हंगामा हो, हर जगह पर विरोध प्रदर्शन हो, तभी कम से कम हिंदुस्तान को कमजोर किया जा सकता है, और वो Rahul Gandhi को हथियार बना लिया। इसीलिए संसद के अंदर Rahul Gandhi की एक बड़ी ज़िम्मेदारी है। और अगर विपक्ष के नेता के तौर पर आप उभरना चाहते हैं, अभी कांग्रेस के नेता हैं, नेता प्रतिपक्ष कांग्रेस के नेता होने के कारण आपको बनाया गया है, सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है, लेकिन अगर आपको विपक्ष के नेता के तौर पर उभरना है तो आपको कम से कम यह मानकर चलना चाहिए कि अगर फ्लोर, फ्लोर लीडर की बैठक होती है, अगर स्पीकर कुछ कह रहे हैं, अगर आपको संसदीय कार्य मंत्रालय की तरफ से एक बैठक बुलाई गई है, मीटिंग बुलाई गई है, जिसमें संसद को स्मूथ तरीके से चलाने की बात कही जा रही है, उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए और आपके एक इशारे पर विपक्ष के सारे सांसद को चुप हो जाना चाहिए। तब माना जाएगा कि Rahul Gandhi के अंदर नेतृत्व करने की क्षमता है। अब हंगामा करने के लिए तो कोई भी कर सकता है, दो लोग मिलकर संसद की कार्रवाई को स्थगित करवा सकते हैं, बेल के पास चले जाएँगे। पहले ये गुंडे मावाली जितने हुआ करते थे, बिहार से आने वाले, उत्तर प्रदेश से आने वाले, बेल के पास जाते थे, पर्चियां फाड़ रहे हैं, हंगामा कर रहे हैं, ये कांग्रेस के समय में हुआ है। आज जब इन लोगों की एक एक्टिविटी के बाद चाहे तो स्थगन कर दो या फिर इन लोगों को मार्शल से बाहर भिजवा दो, तो इन लोगों ने सोचना शुरू किया कि अब काम एक ही बचा है कि किसी तरीके से हंगामा खड़ा करके सदन को स्थगित कर दो और बाहर जाकर वही वीडियो बनाओ, हंगामा करो कि विपक्ष को बोलने नहीं दिया जा रहा है। ये नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश पूरा विपक्ष और खासकर Rahul Gandhi कर रहे हैं।
बिल्कुल, लेकिन कल जिस तरह से विपक्षी गठबंधन के तमाम नेताओं की मीटिंग हुई थी तो उस मीटिंग का क्या, क्योंकि कोई रणनीति तो नजर नहीं आ रही है और डिप्टी स्पीकर को लेकर क्या चल रहा है?
देखिए, अभी कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे कि यही इंडी गठबंधन के लोग Rahul Gandhi के ऊपर कटाक्ष कर रहे हैं। पहली चीज, Rahul Gandhi अपने आप को समस्त विपक्ष का नेता समझ चुके हैं। कल मैं देख रहा था, चेहरे से हवाइयां उड़ गई। क्यों? जब वहां प्रस्ताव डाला गया कि इमरजेंसी के दौरान जिन लोगों ने सेक्रीफाइस किया, इमरजेंसी के दौरान जो कुछ हुआ और जिन लोगों की जानें गई, ये मत भूलिए, ये समाजवादी पार्टी हो, ये डीएमके हो, ये जे आरजेडी हो, जेडीयू तो इधर आ गया, ये शिवसेना हो, ये सारे लोग जेलों में बंद थे, भेष बदल बदल के इधर उधर जा रहे थे। और उत्तर प्रदेश में तो इमरजेंसी के दौरान जिन लोगों ने सेक्रीफाइस दिए, तो जैसे स्वतंत्रता सेनानियों को पैसे मिलते हैं, इमरजेंसी के सेनानियों को भी पैसे मिलते हैं। अब हुआ ये कि वहां पे कहा गया कि भाई हम लोग मौन जो है रखेंगे,
जी, दो मिनट का।
बाकी सब लोग तो खड़े हो गए कांग्रेस पार्टी वाले कि नहीं ये बहुत अन्याय है, ये गलत है, ये Rahul Gandhi कर रहे थे। अब उसने देखा कि भाई समाजवादी पार्टी बगल में बैठा हुआ, वो लोग बैठ रहे हैं भाई मौन, अब लीजिए। अब वो इधर वो कभी वो अपने नेताओं को देख रहे हैं और कभी अखिलेश यादव को देख रहे हैं, अखिलेश यादव कुछ नहीं देख रहे हैं। इसी तरीके से डीएमके वाले भी, ये तमाम इंडी गठबंधन के लोग वो इमरजेंसी को गलत मान रहे हैं, जिसका विरोध कर रहे थे कि इस पर चर्चा नहीं होनी चाहिए, वो अपने आप में फूट का बड़ा कारण बन गया। कब तक बचोगे बच्चू? ये तो होना ही है, आज न कल। अभी नई नई शुरुआत है, अभी तो चल रहा है किसी तरीके से, ये तीन तारीख को खत्म हो जाएगा, लेकिन अगला सेशन जब आएगा और Rahul Gandhi अपने आप को ऐसी बग बग सफेद कुर्ता पजामा पहन करके नेता समझने की कोशिश करेंगे, यही लोग इनको डांटेंगे डपटेंगे। क्यों? आपकी रणनीति जो है दीवार पे सिर मारने वाली। तमाम लोग विरोध कर रहे थे कि किसके पूछ के आपने स्पीकर का घोषणा कर दिया कि हम चुनाव लड़ेंगे।
आप ब्लैकमेल करना चाह रहे हो, आपने अपने मन से वन साइडेड फैसला कर दिया। अब आप देखिए, टीएमसी वाले ने कहा कि भाई हमसे तो कोई पूछा नहीं, कुछ नहीं किया, आनन फानन फोन करके कि प्लीज विरोध मत कीजिए। सारी पार्टियां कह रही है कि भाई आप अगर यूनिलैटरली फैसला करोगे तो इस बार तो जाने दे रहे हैं, लेकिन आपके चक्कर में क्या हुआ, आपके चक्कर में क्या हुआ, ये लोग स्पीकर भी ले गए और डिप्टी स्पीकर भी ले गए। संख्या तुम्हारे पास थी नहीं, और जब आखिरी मौका आया कि चलो भाई वोटिंग होती है, आपने डिवीजन नहीं मांगा कि ध्वनि मत से कर दो, पता नहीं चले। हालांकि बीजेपी की भी गलती थी, बीजेपी को डिवीजन मांगना था। दुनिया में ये मैसेज जाना चाहिए था कि सिर्फ हेकड़ी जो है ना, कुर्ता पहनने से कोई नेता नहीं हो जाता। वो संख्या 300 पार नजर आ गया होता ना बोर्ड के ऊपर कि स्पीकर को जो है वो 300 के ज्यादा वोट मिले हैं, आज ये हंगामा नहीं होता। और इसीलिए ये मतभेद धीरे धीरे ये अपने मन से नेतागिरी, अब देखिए अभी तो राहुल केजरीवाल जेल के अंदर में है, वो तो पूछेगा ना कि भाई Rahul Gandhi ने कुछ बयान दिया।
हालांकि आज जेल में परेशान हो रहे होंगे क्योंकि सोरेन बाहर आ गए हैं।
हाँ बताइए, अब अभी तो सीबीआई कस्टडी में उनको पूछताछ चल रहा है, बेचारे खुद को फंसाए या <laughs> मनीष सिसोदिया को निपटाए, ये बड़ा यक्ष प्रश्न है उनके सामने। लेकिन nobody is going to surrender before Rahul Gandhi, अगर वो इस हिसाब से चले तो।
बिल्कुल, लेकिन सर स्पीकर को लेकर तो कांग्रेस पार्टी की बेइज्जती हो गई, विपक्ष की रणनीति फेल हो गई, लेकिन डिप्टी स्पीकर को लेकर एनडीए में, बीजेपी में और विपक्ष में क्या चल रहा है?
देखिए, जिस तरीके से अभी मीटिंग का दौर चल रहा है, ये खड़गे के आवास पर मीटिंग हुई, Rahul Gandhi भी थे, शरद पवार को बुलाया गया था, डेरेक ओब्रायन भी थे और संजय राउत को भी बुलाया गया था। ये सारे लोगों ने मीटिंग की जिसमें आगे संसद की रणनीति पर चर्चा हुई और फिर डिप्टी स्पीकर का मुद्दा भी उठा, जिसमें कांग्रेस में ही गुटबाजी शुरू हो गई। सबसे पहले कांग्रेस के एक धड़ा का मानना था कि डिप्टी स्पीकर अगर विपक्ष को ऑफर किया जाता है तो, अगर ऑफर किया जाता है, क्योंकि ये समस्याएं पैदा हो गई है कि आपने पहले चैलेंज कर दिया स्पीकर के मुद्दे पर, तो डिप्टी स्पीकर आपको क्यों ऑफर किया जाएगा। तो अगर ऑफर किया जाता है तो कांग्रेस को ही अपने नेता को नॉमिनेट करना चाहिए। लेकिन दूसरे तरफ कांग्रेस के अंदर ही इस बात पर चर्चा हो रही थी कि भाई पिछली बार बेइज्जत हो चुके हो और इस बार अगर कांग्रेस को या Rahul Gandhi को विपक्ष को लीड करना है तो ऐसे में कांग्रेस को फिर से सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। किसी दूसरी पार्टी के नेता को यह मौका मिलना चाहिए विपक्ष के तरफ से। लेकिन अब दूसरी पार्टी कौन, इस पर भी चर्चा है, क्योंकि शरद पवार जो वहां गए थे सुप्रिया सुले को लेकर गए थे। अब उनका इंटरेस्ट ज्यादा जाग रहा है। पार्टी के सांसदों की संख्या के आधार पर सब कुछ निर्धारित नहीं होगा। आप समाजवादी पार्टी को दोगे तो महाराष्ट्र में समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव जाएंगे भी तो उससे उद्धव ठाकरे शरद पवार को क्या फायदा, क्या चुनाव प्रचार करवाओगे, या फिर ममता बनर्जी से क्या फायदा होगा? ये संख्या के आधार पर जाओगे तो हम समर्थन क्यों करें, ये आप लोग आधार बताइए। बड़ा तूतू मैं में हुआ इन लोगों के बीच और ऐसा लगा कि अगर ऑफर कर दिया जाए तो ये आपस में लड़ झगड़ के कोई एक कैंडिडेट नहीं बना पाएंगे। इसलिए भारतीय जनता पार्टी ये समझती है कि इन लोगों को ऑफर करेंगे ही नहीं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में भी थोड़ा कंफ्यूजन था इस बात को लेकर कि एनडीए के दूसरे पार्टनर को दें, किसी और को दे दें, छोटी पार्टियों को दें डिप्टी स्पीकर का पोस्ट, जैसे कि एआईएडीएमके को दिया गया था 2014 के बाद। लेकिन इस बीच स्थितियां बदल चुकी है भारतीय जनता पार्टी के लिए भी और एनडीए के लिए भी। एनडीए बहुमत में है, भारतीय जनता पार्टी को कुछ सांसदों की जरूरत हमेशा पड़ती रहेगी। और ऐसे में नीतीश कुमार तो सीधे तौर पर कह दिए थे कि अब हमें कोई पद नहीं चाहिए, हम मंत्रालय पर चर्चा करना चाहते तो कर दिए हैं। और इसके बाद टीडीपी को लेकर जो ये बोल रहे थे, स्पीकर के चुनाव के समय या उससे पहले टीडीपी ने कोई बयान नहीं दिया था। कभी ये बयान भी दिया तो बार-बार ये कहता रहा कि सहमति से होनी चाहिए, एनडीए की बैठक में तय होनी चाहिए। लेकिन देखिए, स्पीकर के बाद डिप्टी स्पीकर से पहले टीडीपी के दो नेताओं ने बयान देकर कहा, मीडिया के सामने कहा कि हमारी कोई डिमांड नहीं है, हमने भारतीय जनता पार्टी को कह दिया है, पीएम मोदी को कह दिया है, आप लोग तय कीजिए स्पीकर किसका हो गया, अब डिप्टी स्पीकर किसका होगा, आपकी जिम्मेदारी है, हमें नहीं चाहिए। मतलब अब छोटी पार्टियां जो है चार पांच सांसदों वाली, वो तो डिमांड कर नहीं सकती, तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है कि इन लोगों के साथ ही मिलकर हम अपना डिप्टी स्पीकर भी बनाएं, क्योंकि आगे कठिन दौर आने वाला है। विपक्ष के इन धूर्त लोगों पर भरोसा नहीं है, कल जाकर स्पीकर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन ले आए, उसको हटाने की मांग कर दे, तो डिप्टी स्पीकर ही चेयर पर होंगे। उस समय मत विभाजन की बात होगी, डिप्टी स्पीकर कुछ भी कर सकता है, इन लोगों कानून व्यवस्था संसदीय परंपराओं से मतलब नहीं है। इसलिए अभी बात ये चल रही है, आगे इस सेशन में तो नहीं होगा, आगे के सेशन में deputy speaker Bharatiya Janata party ही बनाएगी।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो नीट के मुद्दे पर संसद के दोनों सदनों में भारी हंगामा हुआ। दोनों सदनों में विपक्ष ने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव से पहले नीट पर चर्चा की मांग की। राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद पहले धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा होती है, पर विपक्ष को ना नियम की समझ है ना सदन की गरिमा का पता है। हंगामे की वजह से सदन की कार्रवाई को स्थगित करना पड़ा। अब देखना होगा सोमवार को विपक्ष का क्या रवैया नजर आता है। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।